आज मैं आपको एक स्ट्रेटजी देने वाला हूं, बिकॉज आप जानते हैं this test is all about the strategy, planning, आप कैसे करते हैं, क्वेश्चंस को कैसे डील करते हैं, syllabus को कैसे कवर करते हैं। तो ये पूरा प्लानिंग और मैनेजमेंट का खेल है। 2023 का जो पेपर होने वाला है थर्ड ऑफ सितंबर को, इसमें एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस क्या हैं उनकी हम चर्चा करेंगे और 60 दिन में आप कैसे 100% सफलता इस परीक्षा में सुनिश्चित कर सकते हैं इसके बारे में भी हम आज चर्चा करेंगे। तो आप समझिए 60 से 65 सेकंड में एक क्वेश्चन को हम कैसे मैनेज करें। तो हर क्वेश्चन करने के लिए नहीं होता।
इसके अलावा देखेंगे आप तो ज्यादातर एंशिएंट हिस्ट्री से भी दोस्तों काफी क्वेश्चंस पूछे गए। यहाँ पे सेशंस भी चलाए जा रहे हैं, क्लासेस भी चलाई जा रही हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। लास्ट वीक ऑफ अगस्त के अंदर हम लोग आपको एक मैराथन सेशन जरूर प्रोवाइड कराएंगे, जिसमें एक आइडिया आपको ओवरऑल मिल जाएगा कि भाई ज्योग्राफी से ये चीजें हैं, वर्ल्ड हिस्ट्री से ये चीजें हैं। इसके अलावा स्लाइड पे और जो भी पॉसिबल होगा, यानी कि इमेजेस लगा के स्लाइड पे जितना भी हम लोग कर पाएंगे आपके लिए पूरी कोशिश करेंगे।
Good afternoon my most dear students. आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, ये बहुत महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है उन बच्चों के लिए जिन्होंने NDA सेकंड 2023 के लिए अपनी कमर कस ली है और प्रिपरेशन जिनकी जारी है। आज मैं आपको एक स्ट्रेटजी देने वाला हूं, बिकॉज आप जानते हैं this test is all about the strategy, planning, आप कैसे करते हैं, क्वेश्चंस को कैसे डील करते हैं, syllabus को कैसे कवर करते हैं। तो ये पूरा प्लानिंग और मैनेजमेंट का खेल है, राइट। तो आज मैं आपको बताऊंगा और मेरे साथ ocean of the knowledge Pushpendra sir हैं जो कि जीएस पढ़ाते हैं और पिछली बार भी 10 में से 10 क्वेश्चन इनके फंसते हैं। करंट इवेंट्स में 10 क्वेश्चन आए थे और पिछली बार 10 में से 10 फंसे थे। ये केवल पुष्पेंद्र पाराशर जी हैं जिनके क्वेश्चंस फंसते हैं, क्योंकि इस हिसाब से वो डिजाइन करते हैं साइंटिफिक तरीके से और एनालिसिस के बाद प्रॉपर 18-20 साल का एनालिसिस पकड़ते हैं, फिर देखते हैं कि कौन सा क्वेश्चन डिफेंस से पूछा गया है, कॉन्स्टिट्यूशन से पूछा गया है, कौन सा करंट से पूछा गया है। तो ये पूरी आपको स्ट्रेटेजी देंगे कि कितने क्वेश्चंस पिछली बार आए थे और 2023 का जो पेपर होने वाला है थर्ड ऑफ सितंबर को, इसमें एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस क्या हैं उनकी हम चर्चा करेंगे और 60 दिन में आप कैसे 100% सफलता इस परीक्षा में सुनिश्चित कर सकते हैं इसके बारे में भी हम आज चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम चर्चा करते हैं मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की without wasting the time. Mathematics subject में देखिए चार सेक्शंस हैं मोस्ट प्रोबेबली। पहला होता है ट्रिग्नोमेट्री, दूसरा होता है अलजेब्रा, तीसरा कैलकुलस और चौथा ये बचा कुचा 2D 3D, probability statistics, vectors, matrix and determinant, right. अब आपको पता है एक क्वेश्चन के लिए you hardly you get a minute, यानी कि आपको 60 से 65 सेकंड का समय मिलता है, क्योंकि आपको ओवल भी ब्लैक करना पड़ता है, वेरिफिकेशन भी करना पड़ता है, साइन भी करना पड़ता है, इन सब में आधा घंटा आपका बर्बाद हो जाता है। 120 को ओवल ब्लैक करोगे उसमें भी आपका 10 मिनट जायज होगा। तो आप समझिए 60 से 65 सेकंड में एक क्वेश्चन को हम कैसे मैनेज करें। तो हर क्वेश्चन करने के लिए नहीं होता। कट ऑफ 40 क्वेश्चन अगर आप राइट कर देते हैं तो कट ऑफ मैथमेटिक्स का क्लियर हो जाता है, राइट, जो अब तक की स्ट्रेटजी रही है। आप 50 क्वेश्चन टारगेट कर सकते हैं अगर मैथमेटिक्स आपकी अच्छी नहीं है, स्टिल आप इस टेस्ट को पास कर पाएंगे, एसएसबी को फेस कर पाएंगे, राइट। तो इनको हम कैसे कवर कराएंगे? देखिए ट्रिग्नोमेट्री के 5 सेक्शंस हैं जैसा कि आप जानते हैं।
Ratio and trigonometric functions, right, जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। Properties of triangles, inverse trigonometric functions, height and distance and hyperbolic trigonometric functions. तो इसके लिए हम रिवाइज करने के लिए करीब 10 दिन का समय लेके चलेंगे और 10 दिन में हम पूरी ट्रिग्नोमेट्री को खत्म कर देंगे। केवल वही ओरिएंटेड क्वेश्चंस होंगे, कोई बेसिक का हम चर्चा यहाँ पे नहीं करेंगे जो एग्जाम में पूछने जाने वाले हैं, राइट। कुछ बेसिक की चर्चा करेंगे जो चाहिए, फॉर्मूलाज को हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पूरा डेरिवेशन हम यहाँ नहीं कराने वाले बिकॉज कोई उसका लाभ भी नहीं है। आप इलेवन टेंथ पढ़ के आए हैं, सारे डेरिवेशन पाइथागोरस वाइथागोरस कोई पढ़ाने की जरूरत आपको है नहीं, वैल्यूज आपको कराने की जरूरत है नहीं। हाँ, ट्रिक्स हैं वो हम कराएंगे इन 10 दिन में। इसके बाद अलजेब्रा में जो सेक्शंस आते हैं, सेट रिलेशन फंक्शन हुआ, कॉम्प्लेक्स नंबर्स हुआ, लॉगरिथम्स हुआ, राइट। इसके बाद पीएनसी हुई, आ, आपका कॉम्प्लेक्स नंबर्स हुआ, ये कुछ क्वाड्रेटिक इक्वेशन हुआ, ये कुछ सेक्शन है जो कि अलजेब्रा में आते हैं। अलजेब्रा के लिए हम सीधा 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 सीधा, बिकॉज अलजेब्रा ट्रिग्नोमेट्री अगर आप करके चले जाएं तो कट ऑफ तो आप निकाल ही लेंगे, इतना निश्चित है। तो हम इसके लिए और 15 दिन का हम समय देंगे अलजेब्रा के लिए, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री और इसके बाद अलजेब्रा यानी कि 25 दिन में हम ये सारी चीजें कवर करेंगे लगभग एक महीने में, राइट। चूंकि कैलकुलस के लिए मैं कम समय देने वाला हूं because those who are starting in the twelfth class they are eligible to fill up the form for NDA, और जो ट्वेल्थ पास कर चुके हैं तो कर चुके हैं तो कैलकुलस तो आप अभी पढ़ के आए होंगे, राइट। तो वो तुम्हारे दिमाग में कहीं ना कहीं लिमिट विमिट के होंगे, जो नहीं होगा वो अलजेब्रा होगा, इसीलिए सबसे पहले हम अलजेब्रा को कवर कराएंगे, राइट। अब इसके बाद हम बात करते हैं अगले सेक्शन की, ठीक है। हम 2D and 3D, 2D and 3D हम 5 दिन में खत्म करेंगे। प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स, इसके लिए भी आप 4 दिन ले सकते हैं क्योंकि आपको जल्दी जल्दी चलना है। और वेक्टर्स, वेक्टर्स के लिए आप इजीली 2 दिन में सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं जो वेक्टर्स से पूछे गए हैं, क्योंकि वेक्टर आपने फिजिक्स में भी पढ़ा होगा, मैथ्स में भी पढ़ा होगा, स्पेसिफिक फॉर्मूले हैं, इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो कि आपको सीखना पड़े, राइट। इसके बाद मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट, इनकी भी ट्रिक होती है। मैट्रिक पूरा थ्योरेटिकल टॉपिक है, आपने पढ़ा होगा ट्वेल्थ में, रिवाइज भी आपको होगा, क्योंकि जो बच्चे ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं और आप अगर फॉर्म भरना चाहते हैं या आपने फॉर्म भरा है और परीक्षा दे रहे होंगे तो सबसे पहला चैप्टर जो आप पढ़ते हैं वो मैट्रिक एंड डिटर्मिनेंट ही पढ़ते हैं। तो हम इसमें फिर भी 3 दिन का 4 दिन का समय इसके लिए लेके चलेंगे। इसके बाद हमारा सेक्शन आता है कैलकुलस, क्योंकि कैलकुलस में थोड़ा सा कंफ्यूजन देखिए क्या रहता है, मैं बता देता हूं। जो बच्चे अभी ट्वेल्थ में हैं तो हो सकता है कि कैलकुलस उनका पूरा नहीं हुआ हो, डिफरेंशिएशन हुआ हो, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स हुआ हो, लिमिट कंटिन्यूटी हो गया हो, हो सकता है कि इंटीग्रेशन भी हो गया हो, डेफिनेट हुआ हो, इंडेफिनिट नहीं हुआ हो, डिफरेंशियल इक्वेशन रह गया हो। तो इसीलिए बाकी का बचा कुचा समय यानी कि करीब 10 से 12 दिन हम कैलकुलस में देंगे।
10 से 12 दिन हम किसमें देंगे? कैलकुलस में देंगे। और उसके बाद the crux of the paper is previous year जो पेपर्स हैं उनके क्वेश्चंस हम आपसे लगवाएंगे और इनसे बाहर कहीं कुछ नहीं जाता। हमारे चैनल पर पिछले के इंटरव्यूज देख लीजिएगा टॉपर्स के, जिन्होंने NDA टॉप किया है, रिटन क्लियर किया है, फर्स्ट अटेम्प्ट में एसएसबी में टॉप रैंक लाए हैं, वो आपको जो बताएंगे वो यही बताएंगे कि जो पेपर्स हैं प्रीवियस ईयर के वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं और उन पेपर्स को लगाकर ही आप NDA में सफलता पा सकते हैं, बिकॉज आपको लेवल ऑफ क्वेश्चंस वहां पर देखने को मिलते हैं, कौन सा टिपिकल लेवल है, कौन सा आ, आपका वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन है, कौन सा मॉडरेट है, कौन सा इजी है, कौन सा वेरी इजी है। तो बाद बाकी का समय हम इन प्रैक्टिस पेपर्स के लिए देंगे। इसके बाद हम इसके दूसरे सेक्शन पर आते हैं और जैसा कि आप जानते हैं दूसरा इंपॉर्टेंट सेक्शन है इंग्लिश का। 300 नंबर की मैथ्स होती है तो इंग्लिश भी 200 नंबर की होती है। तो ये जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है इसमें ग्रामर है और ग्रामर में सबसे पहले noun, pronoun, adjective, adverb, verb, conjunction, preposition, article आता है। इस ग्रामर के सेक्शन को देखिए हम पूरा कितना दिन देंगे, पूरा की पूरा 20 दिन देंगे, यानी कि 20 days we will wrap up this section. इसके बाद पैसेजेज आते हैं, इनको पूरा आप 10 दिन दीजिए पैसेजेज को आराम से, देखिए कितना समय है। पैराजम्बल्स, पैराजम्बल्स की ट्रिक होती है, लेकिन फिर भी मैं कहता हूं पैराजम्बल्स को आप 5 दिन दीजिए। एंटोनिम सिनोनिम्स हार्डली जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं 18-20 साल में, वो तो आपको करने ही है, रूट के बेसिस पर भी करने हैं, कैसे आप एक मीनिंग से हजारों मीनिंग सेंस आउट कर लें, राइट। तो एंटोनिम सिनोनिम्स के लिए आप डेली टाइम दीजिए, मैं नहीं कह रहा ग्रामर आप पढ़ रहे हैं तो भी एंटोनिम सिनोनिम्स आप लगाइए 10-10 20-20 मीनिंग डेली। अगर आप पैसेजेस पढ़ रहे हैं तो भी लगाइए, पैराजम्बल्स पढ़ रहे हैं तो भी लगाइए, और सेपरेटली भी इनके लिए आप कम से कम कम से कम 10 दिन का और 12 दिन का समय निकालिए, क्योंकि सबसे ज्यादा यही पूछे जाते हैं। 20 क्वेश्चन आते हैं 80 नंबर के, तो ये तो बहुत ज्यादा स्कोरिंग है, राइट। इसके बाद ईडियम एंड फ्रेजेस आपको एक बार बस याद करने हैं, भाव समझ में आना चाहिए कि इस लोकोक्ति कहावत का मतलब क्या होता है, तो इनको याद करने के लिए भी आपको 5 दिन का समय चाहिएगा। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के लिए भी आप 5 दिन लीजिए, और इन सबके साथ साथ the most important part is the mock test. हमारे मॉक टेस्ट आप ऑनलाइन भी असेस कर सकते हैं, ऑफलाइन भी असेस कर सकते हैं। इसके बाद मॉक टेस्ट दीजिए। मॉक टेस्ट के लिए कैसे रजिस्टर करें इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूं, उसको फॉलो करिएगा और आप जानेंगे कि मॉक टेस्ट फ्री में हम कैसे ऑनलाइन दे सकते हैं, राइट। इसके बाद जो तीसरा सेक्शन है उसके लिए जो एक्सपर्ट हैं पुष्पेंद्र जी मेरे साथ हैं और मैं थोड़ा डिस्कस किए देता हूं। ये जनरल साइंस का सेक्शन है जिसमें कि दो चीजें आती हैं, फिजिक्स, और जैसा कि आप जानते हैं फिजिक्स सबसे ज्यादा नंबर की आती है, 100 मार्क्स की आती है। इसके बाद केमिस्ट्री आपकी 40 नंबर की आती है, बायोलॉजी आपकी 40 नंबर की आती है। क्वेश्चन अप एंड डाउन दो दो तीन तीन कहीं भी हो जाते हैं, तो उसको ज्यादा दिल पे लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगला जो एनालिसिस है उसमें जो जनरल स्टडीज के क्वेश्चंस आए हैं तो मैं समझता हूं कितने करीब 48 क्वेश्चंस आए। अब कहेंगे सर वहां से 48 क्वेश्चन आए, इसके हिसाब से तो ये सेक्शन बढ़ना चाहिए। तो भाई बायोलॉजी का एक आध क्वेश्चन बढ़ा देते हैं, एक आध करंट इवेंट्स का इधर उधर कर देते हैं, लेकिन अमूमन वेटेज जो है वो ये रहता है 125 क्वेश्चन लगभग इसके आते हैं। कभी 22 पूछ लिए, कभी 23 पूछ लिए, कभी 26 पूछ लिए, तो इसमें कोई ऐसा घबराने की बात नहीं है एक दो क्वेश्चन में। तो ये इसका वेटेज है और ये जनरल साइंस है, इसमें ऐसा नहीं कि इलेवन ट्वेल्थ की हार्ड कोर आपको फिजिक्स पढ़नी है, केमिस्ट्री पढ़नी है, बायोलॉजी पढ़नी है, ये जनरल साइंस है। तो जनरल साइंस के हम जो नोट्स देंगे, हमारे सर पढ़ाएंगे, उनसे बाहर कहीं कुछ नहीं आना है, बिकॉज सब फिक्स है, इनमें कुछ चेंज तो होना नहीं है, राइट, कोई ट्रिक तो लगनी नहीं है। तो इसीलिए इन सेक्शंस को भी हम विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। हालांकि I am not expert in that, हमारे साथ एक्सपर्ट हैं पुष्पेंद्र जी, जिसको ओशन ऑफ नॉलेज कहा जाता है, वो बताएंगे कि कैसे पिछले साल का क्या ट्रेंड रहा है, कैसे क्वेश्चंस हैं और 2023 में जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जीएस में पूछे जाते हैं वो कैसे होंगे। क्योंकि आपको पता है जीएस एक ऐसा सेक्शन है जिसमें आप कभी 100% श्योर हो ही नहीं सकते, क्योंकि इतना विराट syllabus है, physics, chemistry, biology, history, geography, polity, economics और फिर सबसे ज्यादा करंट इवेंट्स। आप श्योर हो ही नहीं सकते, नेशनल लेवल के पढ़े, इंटरनेशनल पढ़े, स्पोर्ट्स से रिलेटेड पढ़े, डिफेंस से रिलेटेड पढ़े, पॉलिटिक्स से रिलेटेड पढ़े, यानी ये इतना बड़ा सागर है। लेकिन सागर मंथन करके जो अमृत कलश हमारे टीचर्स निकालते हैं, वो नेक्टर देते हैं। इतने बड़े समुद्र में से बस एक लोटा अमृत जो निकलता है ना, अमृत का मतलब ये जो इतना कंसाइज मटेरियल जो देते हैं, वो हमारे ओशन ऑफ नॉलेज, जिन्होंने बाई चर्निंग द सी, समुद्र मंथन करके जो लोटे में अमृत रूपी क्वेश्चंस आपको लाएंगे, वही आएंगे। तो वो उसके एक्सपर्ट हैं, मैं उनको इन्वाइट करता हूं। Pushpendra ji, you are most welcome for the same. और तब तक के लिए जय हिंद। अभी पुष्पेंद्र जी को मैं ये सौंपता हूं और वो आपको एक एक चीज देखिए बताएंगे कि कौन से क्वेश्चन किस लेवल के कहां पूछे जाएंगे।
जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। कैडेट्स पॉइंट डिफेंस एकेडमी आपके लिए कंटिन्यूअसली प्रयासरत है, लगातार नए नए सेशंस आपके लिए हम लोग लेके आ रहे हैं। जितने भी हमारे तरफ से पॉसिबल हो सकेंगे उतने पीवाईक्यूज हम लोग कराएंगे आपको। थर्ड सितंबर आपको पता है ऑलरेडी डेडलाइन जो है वो डिक्लेयर हो ही जाती है काफी टाइम पहले से। आज हम लोग जो डिस्कशन करने वाले हैं, जैसा कि हमारे ऑनरेबल गोस्वामी सर ने आपको बताया, जो कि ऑलरेडी एक्स सर्विसमैन है and he is all capable to tell you things about किस तरीके से आप सेलेक्ट होंगे, how you will be able to select. तो ये सारी की सारी चीजें जो है वो आप यहाँ पे देखने वाले हैं। कैसे हम लोग जीएस को स्टडी करेंगे, कैसे हम लोग बायोलॉजी को स्टडी करेंगे, कौन-कौन से चैप्टर से कितने कितने क्वेश्चंस जो है वो पूछे गए, उनके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों ये है मेरे पास में एग्जाम का जो सेट है, NDA का एग्जाम है, डी सेट से है ये, और आप लोग देख सकते हैं डी सेट से है, और ये NDA फर्स्ट का एक्चुअली एग्जामिनेशन है, उसका पेपर है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो बेसिकली कुछ एनडी एंशिएंट इंडिया से कुछ ज्यादा ही क्वेश्चंस इस बार पूछे गए 2022 के फर्स्ट वाले फेज के अंदर। अब आप यहाँ पे देखिए, पूछा गया भारतीय सेना का counter insurgency and fire जंगल वॉरफेयर स्कूल कहाँ स्थित है? तो इंडियन ज्योग्राफी से आप फिर देखेंगे अगला, फिर इंडियन ज्योग्राफी से, उसके बाद फिर इंडियन ज्योग्राफी से, उसके बाद में फिर से इंडियन ज्योग्राफी से ओक, रोडोडेंड्रॉन और रोजवुड, ये कहाँ पे पाए जाते हैं, हिमालय में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं या किससे रिलेटेड है, आग्नेय शैल है वर्ल्ड ज्योग्राफी से। नई दिल्ली में इतना टाइम है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम से क्वेश्चन पूछा गया है, ये इंडियन ज्योग्राफी से है। पृथ्वी और चंद्रमा, ये वर्ल्ड ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछा गया है। इसके अलावा देखेंगे आप तो ज्यादातर एंशिएंट हिस्ट्री से भी दोस्तों काफी क्वेश्चंस पूछे गए। और आप देखेंगे किस पुनर्जागरण कलाकार ने द लास्ट सपर चित्रकला बनाई थी, चित्र पेंटिंग बनाई थी, वर्ल्ड ज्योग्राफी से है। कौन से यूरोपीय खोजकर्ता ने मैक्सिको पर विजय प्राप्त की, वर्ल्ड ज्योग्राफी से है। यानी कि जितने भी क्वेश्चंस हैं उनमें, इसके अलावा देखिए करंट का कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, UNCOP, United Nations Conference of Parties 27, COP 27 शिखर सम्मेलन किससे संबंधित है। तो ये सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो यहां पर आप देख सकते हो, जो कि बहुत ज्यादा टिपिकल लेवल नहीं है बिल्कुल भी दोस्तों, ये बात आप बिल्कुल अपने दिमाग में ना रखें, टिपिकल नहीं है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि आप कितना स्टडी करते हैं, आप कै, कैसी चीजें स्टडी करके गए हैं, क्या क्या पॉइंट्स आपने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, करंट में आप लोगों ने किन किन चीजों पे फोकस किया है, कौन से न्यूज़पेपर को आप लोग फॉलो कर रहे थे, एडिटोरियल को आपने कहां फॉलो किया है, क्योंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है वो एडिटोरियल पे अक्सर आपको दिखी जाते हैं। इसके अलावा आपने कौन से चैनल्स को फॉलो किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंटली किनके गाइडेंस के अंदर आप काम कर रहे हो, तो ये चीजें आपको संभालती हैं एग्जाम के लिए। इसके अलावा देखेंगे आप मृच्छकटिक किसके द्वारा लिखी गई, यशोवर्मन किस राज्य से संबंधित है, पाटलिपुत्र की स्थापना राज, राजधानी के तौर पर किसने की, खगोलज्ञों में से किसने सिद्ध किया पृथ्वी और अन्य ग्रह सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। तो ये क्वेश्चन है, which which one of the following astronomers proved that the earth and other planets revolve around the sun. तो ये क्वेश्चंस हैं दोस्तों। तो एनालिसिस जो हमारी आपके लिए अवेलेबल हम लोग करा रहे हैं वो है इंडियन ज्योग्राफी से आपको 11 क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आप देखें यहाँ पे, और 11 क्वेश्चंस ही पूछे गए हैं तकरीबन वर्ल्ड ज्योग्राफी से। टू क्वेश्चंस आपको पूछे गए हैं वर्ल्ड हिस्ट्री से, जिसमें एक क्वेश्चन मैंने अभी अभी आपको बताया कि जो पेंटिंग बनाई थी द लास्ट सपर के नाम से, वो किसके द्वारा पूछी गई है। तो ये आप देखेंगे कई ऐसी चीजें हैं, मैं नोट डाउन कर देता हूं ताकि चीजें थोड़ी सी क्लियर हो जाएं, और आप लोगों को भी अगर चाहें तो इसको पीडीएफ को भी आप लोग अपने पास में रख सकते हैं और एक आइडिया उसी के तरीके से आप लोग ले सकते हैं कि भाई किन चीजों पे ज्यादा फोकस करना है। तो आप देखेंगे कि जो इंडियन ज्योग्राफी है, इंडियन ज्योग्राफी पे जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हैं आपके तकरीबन 11 क्वेश्चंस। तो 11 क्वेश्चंस आपके इंडियन ज्योग्राफी से हो गए। इसी तरीके से देखेंगे तो वर्ल्ड ज्योग्राफी से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो भी 11 क्वेश्चंस पूछे गए हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी से। तो ये तो हो गया आपका ज्योग्राफी का। अगर हम देखें तो वर्ल्ड हिस्ट्री से, हिस्ट्री के अलावा अगर हम लोग वर्ल्ड हिस्ट्री से देखते हैं तो कितने क्वेश्चंस पूछे गए? दो क्वेश्चंस यहाँ पे, two questions have been asked from the world history. अगर आप देखेंगे तो हिस्ट्री के फिर हम लोग फर्दर थ्री पार्ट्स यहाँ पे डिवाइड कर देते हैं। तो इनमें से एंशिएंट हिस्ट्री वाला जो पोर्शन है, प्राचीन इतिहास का जो हिस्सा है, ज्यादातर क्वेश्चंस दोस्तों यहीं से पूछे गए हैं और लगभग हम कहेंगे कि एंशिएंट हिस्ट्री से सिक्स क्वेश्चन है। इसी तरीके से मॉडर्न हिस्ट्री से भी जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो भी लगभग सिक्स हैं, लेकिन मेडिवल हिस्ट्री से दोस्तों जो क्वेश्चन पूछा गया है वो है सिर्फ वन क्वेश्चन। केवल एक सवाल यहाँ पे मेडिवल से पूछा गया है और वो भी केवल विजयनगर जो एम्पायर है वहां से आया है कि कौन-कौन हरिहर और बुक्का जो है उन्होंने कौन सा स्टेट जो है स्थापित किया था। इसके अलावा देखेंगे आप तो करंट इवेंट जो है पॉलिटी से भी दोस्तों काफी कम क्वेश्चंस हैं। पॉलिटी से केवल टू क्वेश्चंस जो है वो पूछे गए हैं, दो क्वेश्चंस पॉलिटी से हमें सेट डी के अंदर, जो कि क्वेश्चन तो सेम ही रहते हैं NDA 2020, NDA NA 2020 के टू के फर्स्ट वाले एग्जाम के अंदर, वन के अंदर, तो टू क्वेश्चंस पॉलिटी से। अच्छा, करंट अफेयर्स का जो दोस्तों वेटेज है ये थोड़ा सा ज्यादा है। करंट अफेयर का individually medieval, individually modern history और एंशिएंट से ऊपर है। तकरीबन नाइन क्वेश्चंस दोस्तों यहां से पूछे गए हैं करंट अफेयर से। इसके अलावा आप देखेंगे हमने मेडिवल का आपको बता ही दिया है, तो टोटल इस तरीके से आप देखें कितने क्वेश्चंस इन टोटल आपको पूछे गए हैं और स्ट्रेटेजी हमको उसी के अकॉर्डिंग प्लान करनी पड़ती है। अड़तालीस, अड़तालीस टू 50 क्वेश्चंस हैं जिसमें लगभग 45% का जो वेटेज है वो केवल अकेला ज्योग्राफी का गया है। आप देखेंगे पॉलिटी का जो वेटेज है वो काफी कम है, तकरीबन 5 टू 7% का जो वेटेज है वो पॉलिटी का है। करंट अफेयर्स का जो वेटेज है दोस्तों वो तकरीबन 10% के आसपास यहाँ पे गया है। तो ये सारे के सारे आपके क्वेश्चंस हैं जिनको आप लोग कह सकते हैं कि इस तरीके से हमें अब प्लान करना है, हमें मेडिवल के ऊपर थोड़ा कम फोकस करना है, एंशिएंट के ऊपर थोड़ा सा ज्यादा फोकस करना है और मॉडर्न हिस्ट्री के ऊपर भी आपको अच्छा फोकस करके चलना है। इसके अलावा इंडियन और वर्ल्ड ज्योग्राफी और थोड़ा बड़े-बड़े जो इवेंट्स हैं आपके, जो इंटरनेशनल इवेंट्स हैं या वर्ल्ड हिस्ट्री के जो इवेंट्स हैं वो आपको जरूर देखने हैं। जैसा कि आपने देखा गोस्वामी सर ने आपको गाइड किया कि इतने टाइम में इतने इतने आपको अलग-अलग चैप्टर्स हैं जो आपको करने ही करने हैं और उन क्वेश्चंस पे आपको बिल्कुल भी फोकस नहीं करना जो बहुत ही ज्यादा टाइम टेकिंग है और उसके बावजूद भी वो क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं होने वाले हैं। तो हमारी तरफ से जो आपको हेल्प है मिलेगी, एक तो पीवाईक्यूज के लिए, दूसरी हमारी तरफ से कुछ यहाँ पे सेशंस भी चलाए जा रहे हैं, क्लासेस भी चलाई जा रही हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनके बारे में भी हम लोग आपको बता रहे हैं। कंटिन्यूअसली दोस्तों थर्ड सितंबर तक हम लोग मेहनत करेंगे और मैराथन सेशन भी लास्ट में लेके आएंगे टेन डेज पहले। आपको हम लोग लास्ट मंथ के अंदर यानी कि लास्ट वीक ऑफ अगस्त के अंदर हम लोग आपको एक मैराथन सेशन जरूर प्रोवाइड कराएंगे जिसमें एक आइडिया आपको ओवरऑल मिल जाएगा कि भाई ज्योग्राफी से ये चीजें हैं, वर्ल्ड हिस्ट्री से ये चीजें हैं। इसके अलावा स्लाइड पे और जो भी पॉसिबल होगा यानी कि इमेजेस लगा के स्लाइड पे जितना भी हम लोग कर पाएंगे आपके लिए पूरी कोशिश करेंगे। आपके लिए एक ही केवल प्रॉब्लम है सबसे बड़ी और एक ही माइलस्टोन है जो आपको पार करना है, उसके बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, और वो है दोस्तों रिवीजन, जो कि हम लोग आपके साथ में हैं उसको कराने के लिए सारे एक्सपर्ट्स हमारे आपके साथ में जुड़े हुए हैं। ऑफलाइन भी हमारे बैचेस 60 डेज का एक रिवीजन बैच हमारा स्टार्ट हो चुका है। अगर आप लोग ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी दोस्तों वीडियो देख रहे हैं तो जरूर ज्वाइन करें। आप लोग एयरफोर्स के एसआरटी जीडी के लिए भी हमारे पास संपर्क कर सकते हैं, उसमें भी अभी 15 डेज हैं और उसका भी बैच हमारे पास अवेलेबल है। मात्र 10 दिन के अंदर एसआरटी जीडी में सिलेक्शन आपका श्योर है दोस्तों। और जो लोग बिहार से, भागलपुर से, बहुत सारे स्टेट से आए हैं, उनका इंटरव्यू हम लोग डालेंगे कल, और वो इंटरव्यू में हम आपको बताएंगे कि जब बच्चे आए थे तो वो कह रहे थे कि सर कैसे हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। और आज दोस्तों वो कंडीशन है कि 10 दिन के अंदर वो बच्चा खुद से आपके सामने बोलेगा कि हाँ मैं कह सकता हूं कि मेरा सिलेक्शन एसआरटी जीडी में फाइनली हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों इसी के साथ में विदा लेते हैं आपसे। Thank you so much for watching with patience. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, और तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखें, खुश रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें। Thank you so much guys, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।